फ्रेंड्स, हर किसी को दांत तो अच्छे लगते हैं, साफ भी होने चाहिए, पर जब स्केलिंग कराने जाते हैं तो लोग पूछते हैं कितने दिनों के बाद एक सिटिंग होनी चाहिए और कितनी सीटिंग्स के बाद मेरे दांत बिल्कुल क्लीन हो जाते हैं। अब डिपेंड करता है कि आपने दांत गंदे कितने किए, क्योंकि अगर आप रोज पान पराग खा रहे हैं, रोज स्मोक कर रहे हैं, आपको कोई ऐसी आदत नहीं है जो नहीं होनी चाहिए, तो आपके दांत गंदे होंगे। या फिर टेढ़े मेढ़े दांत कई बार होते हैं किसी किसी पेशेंट के, उनको बहुत फ्रीक्वेंटली अपने दांतों की सफाई करानी पड़ सकती है। जैसे एक मेरा दांत है वो टेढ़ा है, लेकिन I use to clean it regularly, but still क्योंकि अब 60 की एज में मैं ब्रेसेस नहीं लगवा सकता, इसलिए मैंने कोशिश करता हूं कि साफ रहें। सो, लोगों को ये डाउट नहीं होना चाहिए कि स्केलिंग कराने से दांत खराब हो जाते हैं। ये मिथ और मिसकंसेप्शंस है कि दांतों की ज़्यादा सफाई कराने से ज़्यादा दांत खराब हो जाएंगे, क्योंकि ये अल्ट्रासोनिक स्केलर से किए जाते हैं। मैंने बहुत सी वीडियोस इस पे बनाई कि आपको पता रहे और कोई प्रॉब्लम ना हो सफाई कराने में। और दूसरा ये पूछते हैं कि सीटिंग्स कितनी होनी चाहिए। मैं आपको बता रहा था कि अगर दांत ज़्यादा गंदे होंगे ज़्यादा सीटिंग्स चाहिए। और क्योंकि दांतों की सरफेस इसको आप देखिए, एक बकल सरफेस ऊपर के पूरे 16 दांत हैं, अंदर 16 दांत हैं, पैलेटल साइड पे उसके इंटरनल सरफेसेस है। इसी तरह लोअर में भी 16 दांत अंदर की तरफ से हैं और उतने ही बाहर की तरफ से हैं। अगर ध्यान से एक एक दांत को किया जाए, it takes 2 to 3 sittings. 2 तो मिनिमम है, जहां प्लाक है या हल्का सा कैलकुलस बन गया है वो 2 सीटिंग्स में क्लीन हो जाता है। जहां टबैको स्टेन्स हैं, पान के स्टेन्स हैं, उसमें 3 टू 4 सीटिंग्स भी लग जाती हैं। और इनकी ड्यूरेशन या इंटरवल कहें, बीच में एक दिन छोड़ के कराया जाता है नॉर्मली, और 15 से 20 मिनट एक सिटिंग में लगते हैं। अगर हाँ खर्च की भी बात करें तो अप्रॉक्सीमेटली 2000 खर्च होता है, depending upon the clinic, doctor and the area. So आप बेनिसंकोच अपने दांतों की सफाई कराएं, कोई नुकसान नहीं होगा। ये मैंने कोशिश की है कि आपको एक बार दिखाने की कि इसके अंदर कैसे सफाई की जाती है। ये अल्ट्रासोनिक मेथड है। अल्ट्रासोनिक मींस वाइब्रेशन और इरिगेशन, पानी, दोनों को मिला के जब आप उसको दांतों को साफ कर रहे हैं, वो दांत बिल्कुल क्लीन हो जाएंगे, मैल हट जाएगा, वो प्लाक आपको नुकसान नहीं करेगा। सो, कभी भी इग्नोर ना करें क्लीनिंग को। हाँ, अगर किसी को बहुत ज़्यादा अच्छा शौक है कि मेरे दांत वाइट हों तो ब्लीचिंग को करा सकते हैं, ब्लीचिंग से दांत वाइट हो जाते हैं। उस पर मेरी एक सेपरेट वीडियो है, do watch that video. So एक बार फिर मैं dr. Praveen Bhatia आपसे ज़रूर कहूँगा, जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल bhatia dentopulse को सब्सक्राइब नहीं किया, please subscribe and keep on watching my all videos. Thank you very much.